एपिसोड नंबर 279 की स्टार्टिंग होती है और सुयु चांगवन से कह रही होती है, लाओ मैं इसे साफ़ कर दूँ। अब चांगवन कहता है, नहीं, दूर रहो मुझसे और चली जाओ यहाँ से। फिर सुयु उसकी पेंट पोंछती हुई कहती है, सच में मैं माफ़ी चाहती हूँ और प्लीज़ मुझे इसे साफ़ करने में तुम्हारी मदद करने दो। और वही चांगवन कह रहा होता है, मैंने तुमसे कहा ना। और फिर तभी वन भाई अंदर आती हुई कहती है, चांगव्यान। उसकी आवाज़ सुन वो दोनों साइड देखने लगते हैं और वन भाई उनको इस तरह देख चौंकते हुए कहती है, चांगव्यान, ये सब क्या चल रहा है? और वहीं फेंग भी उन दोनों को इस तरह देख चौंकते हुए मन में कहता है, ये सब क्या हो रहा है? मैंने कभी उन दोनों के बीच में वो चिंगारी नहीं देखी और ऐसा कैसे हो सकता है? और फिर चांगम्यान सुयु को पीछे धकेलते हुए कहता है, वान भाई, ये वैसा नहीं है जैसा तुम सोच रही हो। और फिर सुयु कहती है हाँ वो सही कह रहा है, प्लीज़ वान भाई तुम हमें गलत मत समझो। और ये सिर्फ़ एक एक्सीडेंट था और मुझे माफ़ करना जो तुम्हें ये सब देखना पड़ा। और फिर वान भाई कहती है, ठीक है, मैं समझ गई। और फिर वो मन में कहने लगती है, सुयु सच में नकली एक्टिंग करती है और वो ये सब जानबूझकर कर रही है ताकि मैं चांगवन को गलत समझूं। और फिर सुयु कहती है, वान भाई हमारे बीच में सच में कुछ भी नहीं हुआ है। और फिर चांगवन गुस्से से कहता है, सुयु तुम अब तुरंत यहाँ से निकल जाओ, नहीं तो मैं किसी को बुलाकर तुम्हें यहाँ से बाहर निकलवा दूँगा। फिर सुयु कहती है, चांगवन वो। और फिर चांगवन चिल्लाते हुए कहता है, फेंग उसे यहाँ से बाहर निकालो। और फेंग तुमने दोबारा ऐसे लोगों को मेरे ऑफ़िस में आने दिया तो मैं तुम्हें नौकरी से निकाल दूँगा। और फेंग कहता है, यस मिस्टर चांगवियान। और फिर वो उससे कहता है, मिस सुयु प्लीज़ इस तरफ़ आइए। और फिर वो मन में कहने लगता है, अरे नहीं, सारा दोष अंत में मेरे पर ही आ गया। और फिर सुयु वहाँ से निकलते हुए कहती है, मिस्टर चांगमियान और वान भाई अब मैं जा रही हूँ। और फिर वो गुस्से से मन में कहने लगती है, अरे नहीं, मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा है कि चांगवन ने मेरे साथ इस तरह गंदी तरह से बर्ताव किया। और वहीं चांगवन वान भाई से कह रहा होता है, वान भाई मैं ये बात नहीं जानता था कि तुम आज मेरे ऑफ़िस आने वाली हो। और क्या वान भाई आज तुम मेरे ऑफ़िस इसलिए आई हो ताकि तुम मेरी जाँच कर सको। वहीं वान भाई सुयु को देख मन में कह रही होती है, यू क्योंकि तुम हम दोनों के बीच में फूट डालना चाहती थी तो ऐसा ही सही मैं तुमको एक शो दिखाती हूँ। और फिर वो चांगवन का हाथ झटकते हुए कहती है, किस्मत से ये सब देखने के लिए नहीं तो मैं तो विश्वास ही नहीं कर सकती थी कि तुम दोनों एक दूसरे के इतने ज़्यादा करीब हो। और वहीं सुयु जाती हुए वान भाई की बातें सुन मन में कहने लगती है, मेरी चाल काम करी और अब वान भाई पागल हो रही है और मैंने आखिरकार उन दोनों के बीच में फूट डाल ही दी। की बातें सुन चांगवन चौंकते हुए कहता है, क्या वान भाई अभी थोड़ी देर पहले तो तुम इतने गुस्से में नहीं लग रही थी। और फिर वान भाई चांगवन से कहती है, क्या तुम ये चाहते हो कि मैं दूसरों के सामने ये स्वीकार करूँ कि मेरा पति मुझे धोखा दे रहा है और मैं उन सभी को खुद के ऊपर हंसने दूँ? उसकी ये सब बातें सुन चांगवन बहुत ही ज़्यादा घबराते हुए कहता है, वान भाई मैं कसम से कह रहा हूँ कि मेरे और उसके बीच में ऐसा कुछ भी नहीं चल रहा है जैसा तुम सोच रही हो। और बताओ वान भाई तुम्हें मुझ पर विश्वास दिलाने के लिए मुझे क्या करना होगा? और फिर वान भाई कहती है, मैंने वो सब अपनी आँखों से देखा है। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 279 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड subscribe ज़रूर करें। मिलता है आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।